हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Delightful Study पर। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा आठ का जो हिंदी व्याकरण है उसको यहाँ पर पढ़ेंगे। तो देखो, इसको पढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जो मैं यहाँ पर आपको व्याकरण पढ़ा रहा हूँ वो केवल ये जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए है। यहाँ पर उसके लिए का क्या मतलब है कि जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, जो इम्पोर्टेंट है वही मैंने ग्रामर में आपको बताया है। क्योंकि आपके पास समय की कमी है तो मैंने उस समय को देखते हुए यहाँ पर ग्रामर को लिया है और उसके हिसाब से आपको बताया है और वही टॉपिक आपको बताया जो आपके एग्ज़ाम में आने वाले हैं। उसके अलावा बेकार कोई टॉपिक नहीं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो आप यहाँ पर व्याकरण कंप्लीट करने के लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखें। तो यहाँ पर देखो, पहले हम देख लेते हैं कि हिंदी व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक आपके आने वाले हैं, यानी कि परीक्षा 2022 के लिए हिंदी में कौन कौन से टॉपिक आएँगे। तो यहाँ पर देखो, पहला टॉपिक है संधि। यहाँ पर देखो, संधि का वैसे तो सवाल आने के चांस बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी यहाँ पर अगर एक आध सवाल आ जाता है तो हम यहाँ पर इसको भी देखेंगे। इसके बाद से इसके बाद है यहाँ पर समास। समास का भी देखो आपको ज़्यादा बड़ा कोई सवाल मिलेगा नहीं देखने को, लेकिन इसको भी हम देखेंगे। इसके बाद है उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम शब्द, विशेषण, समानार्थी शब्द या एकल शब्द, मुहावरा, पर्यायवाची, संज्ञा। तो इन सब चीज़ों को यहाँ पर हम देखेंगे। तो इसमें चलते हैं। देखो यहाँ पर देखो, हम जब भी संज्ञा या संधि चालू करेंगे तो उससे पहले हम यहाँ पर एक चीज़ आपको बता देते हैं कि स्वर, स्वर जो हिंदी में स्वर कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। कौन कौन से, ये अ से लेकर अनार वाला से लेकर ये ओ तक, यहाँ तक ये ग्यारह क्या कहलाते हैं, स्वर कहलाते हैं। उसके बाद व्यंजन, व्यंजन कितने होते हैं, तैंतीस, कैसे ह तक। इसके बाद देखो आपके तीन जो है वो संयुक्त अक्षर होते हैं, एक तो ये सत्य वाला, त्रिशूल वाला और ज्ञानी वाला। तो इस तरीके से आपके ये बेसिक जानकारी थी, तो ये भी आपको होना जरूरी है। इसके बाद चलते हैं हम संधि पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, वैसे तो आपकी कोई भी सी भी गाइड होगी इसमें बहुत सारा मैटर संधि का दे रखा है, सारे अलग अलग बता रखे हैं। तो आपको देखो एग्जाम के हिसाब से वो नहीं पढ़ना है, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ वही आप पढ़ जाना, यही आपके लिए सफिशिएंट है। इसी से आपको पूरे में से पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखो संधि की एक बार हम परिभाषा देख लेते हैं। देखो, दो वर्णों के परस्पर मेल से उत्पन्न ध्वनि विकार क्या कहलाते हैं, संधि कहलाते हैं। यहाँ पर देखो इसको कैसे समझेंगे कि जब भी हम दो वर्णों का परस्पर मेल कराएंगे यानी कि उनको जोड़ेंगे तो उसके बाद जो उसका शब्द का अर्थ बदलेगा, वही जो जो प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है? संधि कहलाती है। जैसे जैसे मान लो एक हमारे पास वर्ण है धर्म, एक वर्ण क्या है अर्थ, इन दोनों को जोड़ रहे हैं, जोड़ने के लिए प्लस का चिन्ह लगाते हैं यहाँ पर, इसको बोलते हैं धन, यानी कि धर्म धन अर्थ। तो यहाँ पर देखो ये दोनों जुड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? धर्मार्थ। क्या हो जाएगा? धर्मार्थ हो जाएगा। तो इसी तरह के इन्हीं को अब क्या बोलते हैं? संधि बोलते हैं। अब यहाँ पर देखो एक मोटा मोटा आपको संधि के प्रकार भी समझा देता हूँ। यहाँ पर देखो संधि के भेद, संधि के तीन भेद होते हैं मुख्य रूप से, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो यहाँ पर देखो हम पहला ले लेते हैं स्वर संधि। क्या? स्वर संधि। तो देखो स्वर संधि किसे कहेंगे हम? दो स्वरों के आपस में मिलने पर जो परिवर्तन होते हैं उन्हें स्वर संधि कहते हैं। यानी कि इस संधि में दोनों जो जुड़ेंगे वो दोनों शब्द क्या होंगे? स्वर होंगे, यानी कि स्वर में स्वर जुड़ेगा। तो यहाँ पर देखो आपको ये ध्यान नहीं रखना है किसमें क्या जुड़ेगा, आपको तो बस मैं जो इसके उदाहरण बता रहा हूँ ना, ये उदाहरण आपको ध्यान में रखने हैं, केवल आप उदाहरण ही ध्यान में रख लेना। तो यहाँ पर देखो हम कुछ उदाहरण कर लेते हैं इसके। यहाँ पर देखते हैं हम, इधर देखो यहाँ पर है देव प्लस आलय, क्या है? देव प्लस आलय, तो इसका क्या हो जाएगा? देवालय। क्या हो जाएगी इसकी संधि? देवालय। इसके बाद है जैसे पर धन उपकार, तो इसकी क्या होगी? परोपकार। इसके बाद है राम धन अवतार, इसकी क्या हो जाएगी? रामावतार। ऐसे ही अगला है सूर्य धन अस्त, तो इसकी क्या होगी? सूर्यास्त हो जाएगी। अगला है दीप धन अवली, तो इसकी हो जाएगी दीपावली। अगला है हिम प्लस आलय, तो इसकी हो जाएगी हिमालय। इसके बाद है विद्या प्लस आलय विद्यालय, पुस्तक प्लस आलय पुस्तकालय, महा प्लस आत्मा महात्मा। यानी कि ये जो मैंने उदाहरण आपको बताए हैं ये आप केवल इनको ही पढ़ जाना, आपको ज़्यादा डिटेल में ज़्यादा गहराई में जाने की आवश्यकता नहीं है। जो आपका एग्जाम है, जो आपका मॉडल पेपर दिया है, उसी अनुरूप आपको अभी पढ़ के जाना है, तैयारी करनी है। इसके बाद देखो अगला है हमारे पास, अगली हमारे पास व्यंजन संधि। देखो व्यंजन संधि किससे कहेंगे? किसी व्यंजन का स्वर या व्यंजन से मेल होने पर जो विकार या परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक व्यंजन का स्वर या व्यंजन से मिलान करेंगे हम। जैसे मान लो जगत प्लस ईस, तो इसका क्या बन जाएगा? जगदीश बन जाएगा। ये उदाहरण हमें हम इसको ध्यान में रख के जाना भाई। इसके बाद अगला है, अगली हमारी विसर्ग संधि। तो यहाँ पर देखो विसर्ग यानी कि जो, जो ये दो बिंदी लगी रहती है ना किसी भी शब्द के पीछे, इनको हम विसर्ग बोलते हैं।
तो विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो परिवर्तन होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। कैसे? जैसे मान लो ये मन है तो ये विसर्ग लग रहा है इसके पीछे, इसमें बल जोड़ दिया तो ये क्या हो जाएगा? मनोबल। क्या हो जाएगा? मनोबल। जैसे यहाँ पर दु है, इसके विसर्ग लग रहा है, यहाँ पर गुण आ रहा है, दोनों जुड़ेंगे तो क्या हो जाएंगे? दुर्गुण हो जाएंगे। तो इस तरीके से देखो ये जो मैंने संधि बताई ना, इसमें आप ये उदाहरण ही पढ़ जाना, इसमें से आपको कोई सा भी उदाहरण देखने को मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो आप इस तरीके से वहाँ पर दिमाग लगाकर कर सकते हो। इसके बाद अगला देखेंगे हम समास। क्या देखेंगे अगला? समास। देखो समास में भी आपको ज़्यादा गहराई में नहीं जाना है, मैं थोड़ा थोड़ा सा इसको बता रहा हूँ। देखो समास की परिभाषा हम देख लेते हैं एक बार। जब दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक संक्षिप्त, संक्षिप्त यानी छोटा शब्द का निर्माण करते हैं तो यह क्रिया क्या कहलाती है? समास कहलाती है। मतलब क्या है कि दो या दो से अधिक शब्द मिलकर, यानी कि उसके बड़ा लिखा हुआ है उसको छो-, छोटे रूप में लिखना ही समास होता है। यहाँ पर देखो उदाहरण दे, देख लेते हैं। जैसे मान लो उदाहरण एक हस्तलिखित, तो इसका हमें अर्थ लिखना है। इसका अर्थ क्या आ जाएगा? हस्त से लिखित, यानी कि इधर पद लिखा हुआ है और इधर उसका समास विग्रह लिखा हुआ है। जैसे अगला है हमारे पास देशभक्ति, तो इसका समास वगैरह क्या होगा? देश के लिए भक्ति। देश निकाला, इसका समास वगैरह देश से निकाला। इसके बाद है राजपुत्र, राजपुत्र की समास क्या होगा? राजा का पुत्र। इसके बाद है पीताम्बर, यानी कि पीत अंबर। अगला है महात्मा, यानी कि महान है जो आत्मा। अगला है महापुरुष, यानी महान है जो पुरुष। इसके बाद अगला है आपका त्रिलोक। त्रिलोक का मतलब होता है तीनों लोक, तीन लोक का समूह। एक है आपका सप्त ऋषि, यानी कि सात ऋषियों का समूह है। इसके बाद आपका चौराहा, यानी कि चार राहों का समूह है। इसके बाद है शताब्दी, यानी कि सौ वर्षों का समूह है। पंचरत्न, यानी कि पांच रत्नों का समूह है। एक आता है आपका दशानन, यानी कि दस है आनंद जिसके, आनंद यानी सिर जिसके, उसको हम क्या बोलते हैं? रावण बोलते हैं। यहाँ पर देखो नीलकंठ, यानी नीला है कंठ जिसका, वो, वो कौन है? शिव। तो इस तरीके से आपको ये समास देखने, देखो वहाँ पर समास आएगा तो इतना डीपली नहीं आने वाला है, मैंने जो बताया है उसी में से आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप इतना ही पढ़ जाना, ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता आपको नहीं है। यहाँ पर देखो अगला है आपका उपसर्ग। अब देखो उपसर्ग का मतलब हम पहले समझेंगे कि उपसर्ग का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर देखो वे वाक्यांश जो मूल शब्द से पहले जुड़ते हैं या जुड़कर उनका अर्थ परिवर्तन कर देते हैं, वो क्या, कहलाते हैं, उपसर्ग कहलाते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि जो उपसर्ग है ना वो किसी भी शब्द के आगे जुड़ते हैं। आगे कैसे? जैसे मान लो आपका कोई मूल शब्द है दान, ठीक है, यहाँ पर देखो उपसर्ग हम कौन सा जोड़ रहे हैं, आ, यानी कि दान के आगे यहाँ पर देखो ये लग गया आगे, तो ये क्या बन जाएगा, आदान बन जाएगा। क्या बन जाएगा, आदान बन जाएगा। तो इस तरीके से दान में आ उपसर्ग लग गया तो ये आदान शब्द बन गया। जैसे मान लो दान में हम प्रस उपसर्ग लगा देंगे तो प्रदान बन जाएगा। ऐसे ही ज्ञा-, ज्ञान के हम वी उपसर्ग लगा देंगे तो ये विज्ञान बन जाएगा। तो इस तरीके से आपको उपसर्ग लिखने हैं। अगला है प्रत्यय। तो देखो जो उपसर्ग है ना, उपसर्ग का बिल्कुल उल्टा प्रत्यय होता है, यानी कि प्रत्यय क्या होते हैं, मूल शब्द के अंत में लगते हैं। किस में लगते हैं, अंत में लगते हैं। जैसे वे वाक्यांश जो मूल शब्द के अंत में जुड़कर उनका अर्थ परिवर्तन कर देते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। इसका भी देखो आगे मैं आपको इसके उपसर्ग के और प्रत्यय के बहुत सारे उदाहरण बताऊंगा, वहां से आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं एक बार संज्ञा। क्या संज्ञा, यहाँ पर देखो आपका संज्ञा वैसे तो आएगी नहीं शायद, लेकिन फिर भी हम इसको समझ लेते हैं क्योंकि विशेषण आपका आने वाला है, तो विशेषण को समझने के लिए हमें संज्ञा भी याद होना चाहिए। तो देखो संज्ञा की हम परिभाषा देख लेते हैं एक बार कि जिस शब्द से किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान अथवा गुण आदि का नाम मालूम हो उसे संज्ञा कहते हैं। यानी कि किस कोई भी वस्तु हो, कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी स्थान हो या कोई भी गुण हो, वो हमें अगर मालूम हो रहा है तो हम उसे क्या बोलेंगे, संज्ञा बोलेंगे। जैसे मान लो राजेंद्र, ये देखो किसी का नाम हो गया। जयपुर, ये कोई स्थान का नाम हो गया। गाय, ये एक जानवर हो गया। सुंदर, सुंदर क्या गुण बता रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, ये क्या कहलाती है, संधि, संज्ञा कहलाती है। क्या कहलाती है, संज्ञा कहलाती है। इसके बाद अगला आता है हमारा विशेषण। विशेषण देखो आपको बिल्कुल ये अच्छे से पढ़ के जाना है, इसका एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखो विशेषण क्या है, वो वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम, विशेषण कहते हैं। क्या कहते हैं, यानी कि जो संज्ञा, जो संज्ञा शब्द है या सर्वनाम शब्द है, यहाँ पर मैं सर्वनाम के बारे में बता दूंगा थोड़ा सा। जो संज्ञा शब्द है उनकी विशेषता, यानी कि उसकी क्या विशेषता है, कैसा है, काला है, पीला है, गोरा है या छोटा है, पतला है, इस तरह के जो शब्द है ना उन्हें हम विशेषण बोलते हैं। जैसे इसके उदाहरण देख लेते हैं, आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो बाग में सुंदर फूल खिले हैं। अब आपको मान लो यही उदाहरण दे दे और वो ये पूछे कि इस जो वाक्य है उसमें विशेषण कौन सा है, तो आपको क्या देखना है, विशेषण क्या करता है, किसी की विशेषता बताता है। तो यहाँ पर देखो विशेष विशेषता क्या है, सुंदर। भाई सुंदर है ना, फूल सुंदर है, तो यहाँ पर हमारा विशेषण क्या हो जाएगा, सुंदर हो जाएगा। इसके बाद एक और देख लेते हैं, राकेश वर्मा हमारे नए अध्यापक हैं। अब यहाँ पर देखो ये नए, यानी कि ये विशेषता के बता रहे हैं कि नए अध्यापक है, तो यहाँ पर जो नए शब्द है ये आपका क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा।
अगला है पर्वत बहुत ऊंचा है। अब यहाँ पर देखो कौन सी विशेषता बता रहे हैं कि ऊंचा है, तो ये ऊंचा आपका विशेषण हो जाएगा। अगला है गिलास में दूध कम बचा है। अब यहाँ पर देखो ये कम बचा है ना, कम, कम जो शब्द है ये आपका विशेषण हो जाएगा। इसके बाद अगला है सोनम काली जींस लाई, जींस या जीन्स हो सकता है यहाँ पर वो पहनने की जीन्स के लिए बोला गया हो। यहाँ पर देखो जीन्स लाई, तो यहाँ पर देखो कौन से कलर की लाई, यानी कि गुण बता रहा है, यानी कि कौन सा गुण, यानी कि कौन सा कलर है, तो काली। तो यहाँ पर ये जो काली शब्द है ना, ये क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा। इसके बाद है मामा जी मीठे आम लाए। अब देखो मीठे आम लाए, गुण बता रहा है भाई मीठा है आम, तो ये जो मीठे शब्द है ये आपका क्या हो जाएगा, विशेषण हो जाएगा। इसके बाद अगला एक और ले लेते हैं, मोहित समझदार छात्र। अब यहाँ पर देखो उसका गुण या विशेषता, विशेषता बता रहा है क्या है, समझदार। तो यहाँ पर देखो मोहित तो संज्ञा हो जाएगी, संज्ञा की विशेषता बता रहे हैं यानी कि समझदार है, तो इस तरीके से आपको विशेषण क्या होगा, समझदार होगा। तो इस तरीके से आपको वो कोई सा भी उदाहरण दे दे आप उसको आसानी से कर पाओगे। इसके बाद देखो यहाँ पर देखो संज्ञा, इसमें देखो ये हमने किया ना विशेषण में, यहाँ पर अगर कोई संख्या भी देता है, जैसे मान लो यहाँ तो हमने विशेषता वाले देखे, अगर जैसे संख्या दे दे, जैसे दो लड़के छत पर बैठे हैं, तो यहाँ पर अगर दो भी आ रहा है तो ये भी यहाँ पर संख्या बता रहा है, तो यहाँ पर भी आपका विशेषण क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। याद रखना दो की जगह दस आ जाए, बीस आ जाए, पाँच, पचास, कुछ भी आ जाए, वहाँ पर वो जो संख्या दे रखी है वही उसका क्या होगी, विशेषण होगी। इसके बाद देखो संकेत अगर देता है, जैसे मान लो उस घर में चोर है, या वह वहाँ गया, या इधर उधर, इस तरह के जो शब्द है वहाँ पर भी आपको क्या मिलेगा, विशेषण मिलेगा। और विशेषण क्या होगा, जो संकेत दे रहा है, जैसे उस, यह पुस्तक इधर रख दो, जैसे यह, तो ये क्या हो जाएगी, विशेषण हो जाएगी। तो इस तरीके से आप विशेषण देख सकते हो। इसके बाद सर्वनाम है, सर्वनाम की मैं छोटा सा बता रहा हूँ आपको कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम, वह, वे आदि, इस तरह के जो शब्द हैं उन्हें क्या बोलते हैं, सर्वनाम। यानी कि जो संज्ञा के शब्द पर, जैसे मान लो यहाँ पर लिख रहा है रोहित जाता है, जाता है। अब यहाँ पर रोहित क्या है, संज्ञा है। तो जैसे मैं लिख दूं कि मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, तो यहाँ पर मैं आपसे बोलूँ कि सर्वनाम क्या है, तो यहाँ पर जो मैं शब्द है वो सर्वनाम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप सर्वनाम भी देख सकते हो। इसके बाद देखो आपको उपसर्ग के और भी उदाहरण मैं यहाँ पर बता देता हूँ, उधर कम उधर उदाहरण हमने नहीं करे थे। तो देखो उपसर्ग, जैसे मान लो यहाँ पर एक शब्द है हमारा उत्थान। अगर आपसे उपसर्ग देखो वहाँ पर क्वेश्चन केवल आपका क्या आएगा, जैसे मान लो आपको दे दिया कि ला उपसर्ग से दो नए शब्द बनाइए, या उप उपसर्ग से दो नए शब्द बनाइए, या ना उपसर्ग से दो नए शब्द बनाइए, इस तरीके का आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आप एक बार देख जाना। इसमें देखो हमने कर रखा है ना, प्रचार, इसमें उपसर्ग क्या है, प्र है, और चार क्या है, मूल शब्द है। यानी कि आपसे बोले कि प्र उपसर्ग से दो नए शब्द बनाओ, तो एक तो आप क्या बना दोगे, प्रचार बना दोगे, और एक आप क्या बना दोगे, प्रयोग, या कुछ भी, कुछ भी बना सकते हो, लेकिन एक तरीके से बनाना है, ऐसा नहीं कि कुछ भी लिख दिया। यह आप उदाहरण देख लेना। यहाँ पर देखो, मैं आपको इसकी pdf अवेलेबल करवा दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन में इसका pdf का लिंक दे देंगे, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। और इसमें आप जो यहाँ पर pdf में आपको पासवर्ड मांगा जाएगा, तो वहाँ पर आप डालना 2050, यानी कि 2050 आप कोड डालना और कोड डालकर सबमिट करना, सबमिट कर लेना। सबमिट करते ही आपकी pdf फाइल खुल जाएगी, उस, उसको आप आसानी से अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद आप चाहो तो कहीं भी शॉप से उसको प्रिंट निकलवा सकते हो और उससे आप आसानी से इसको कंप्लीट कर सकते हो या अपने मोबाइल से ही पढ़ सकते हो। तो अगला आगे देखते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर देखो ये सारे उपसर्ग है, तो आप एक बार इनको देख लेना और pdf में भी इसको देख लेना। इसके बाद देखो पढ़ते, पढ़ते हैं ना, तो पढ़ते में मैंने वहाँ पर परिभाषा तो बता दी थी, लेकिन उदाहरण नहीं करे थे, हम उदाहरण कर लेते हैं। जैसे मान लो यहाँ पर ये शब्द है हमारे पास सर्दी, तो सर्दी में देखो कौन सा ई उपसर्ग लग रहा है, लिखावट, इसमें देखो आवट, सॉरी यहाँ पर ई प्रत्यय लग रहा है और आवट इधर प्रत्यय लग रहा है। तो इस तरीके से यानी प्रत्यय क्या है, शब्द के पीछे जुड़ते हैं। तो यहाँ पर देखो अब आ जाते हैं हमारे पास विलोम शब्द। क्या जाते हैं, विलोम शब्द। देखो विलोम का मतलब क्या होता है, एक दूसरे का उल्टा। जैसे मान लो हमने लिखा कि छोटा, तो छोटा का उल्टा क्या हो जाएगा, बड़ा, ठीक है। एक हमने लिख दिया लंबा, एक क्या आ जाएगा, ठिगना। एक क्या आ जाएगा, जैसे मान लो पतला है तो उसका क्या आ जाएगा, मोटा है। तो इस तरीके से आपको विलोम, जैसे रात है तो रात का उल्टा क्या आएगा, दिन आएगी, तो रात का विलोम क्या हो जाएगा, दिन हो जाएगा। इस तरीके से आपको विलोम शब्द लिखने हैं। तो यहाँ पर देखो जैसे मान लो अनुकूल है तो इसका विलोम क्या होगा, प्रतिकूल होगा। आदि, आदि का क्या हो जाएगा, अंत। आय, आय यानी हम कितना कमा रहे हैं। वे, वे यानी खर्च हो रहा है। आर्य, इसका अनार्य हो जाएगा। आदान यानी लेना, प्रदान यानी देना। अर्वाचीन यानी कि अभी नया, प्राचीन यानी पुराना। अपकार यानी कि किसी पर भी उपकार नहीं करना। उपकार, आयात, निर्यात, अकाल का सुकाल हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर देख लेना एक बार इसको, और आप pdf फाइल में भी इसको देख लेना एक बार। तो यहाँ पर देखो जैसे मान लो ये कायर है, यहाँ पर देखो कायर शब्द है, ये रहा ये कायर, कायर का क्या हो जाएगा, वीर। इस तरीके से गुरु, गुरु का शिष्य। यहाँ पर देखो नूतन, पुरा, पुरातन, नम्र, उद्धत, धनी, निर्धन। इस तरीके से आप यहाँ पर पढ़ते देख लेना। इसके बाद देखो सॉरी प्रत्यय नहीं, विलोम देख लेना। यहाँ पर देखो अमीर, अमीर का विलोम क्या हो जाएगा? गरीब हो जाएगा। अनुभवी यानी कि किसी के पास कोई काम करने का अनुभव है तो उसका विलोम क्या होगा? अनुभवहीन, यानी कि कोई भी अनुभव नहीं है। दयालु, दयालु का क्या हो जाएगा? क्रूर, क्रूर यानी कि बिल्कुल भी दया नहीं करने वाला। झूठ, झूठ का क्या हो जाएगा? सच। लोक, लोक का परलोक। देवता, देवता का दानव हो जाएगा। यहाँ पर देखो और बड़ा, बड़ा का छोटा, सदाचार का दुराचार, सम्मान का अपमान, अवगुण का सद्गुण। इसके बाद ईमानदार का बेईमान, ज़्यादा का कम। इस तरीके से आप यहाँ पर पढ़ते, यहाँ पर ये विलोम शब्द देख लेना, पीडीएफ में भी देख लेना इसको एक बार। इसके बाद आता है हमारा क्या आता है? पर्यायवाची या समानार्थी शब्द। क्या आता है? पर्यायवाची या समानार्थी शब्द। तो देखो किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले हमें उसकी परिभाषा समझ लेनी चाहिए। तो यहाँ पर हम पर्यायवाची शब्द की परिभाषा समझ लेते हैं। देखो एक समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं, यानी कि ऐसे शब्द जिनका अर्थ एक जैसा ही निकले वो आपस में क्या कहलाते हैं? पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। जैसे यहाँ पर हम उदाहरण देख लेते हैं। जैसे मान लो फूल है, आपसे उसमें बोला जाए, आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा जाएगा कि जैसे फूल के दो दो या तीन तीन पर्यायवाची लिखो, या दे दे कुछ भी, या दे दे हवा के तीन तीन पर्यायवाची लिखो। तो आपको क्या लिखना है, जैसे फूल आ गया तो फूल के पर्यायवाची सुमन, कुसुम, प्रसून, पुष्प, इस तरीके से ये आपको याद करके जाने पड़ेंगे, ठीक है। इस संसार है, संसार के जग, दुनिया, विश्व, जगत, यानी कि ये सारे जो शब्द है इनका अर्थ भी संसार ही होता है। इसके बाद इसके बाद अगला है हवा, हवा का वायु, अनिल, समीर, पवन। इस तरह से पानी, पानी को हम जल बोल सकते हैं, नीर, तोय, अंबु, इस तरीके से। इसके बाद देखो यहाँ पर आकाश को गगन, आसमान, नभ, व्योम, किताब को पुस्तक, पोथी, ग्रंथ, इस तरीके से ये बहुत सारे हैं। यहाँ पर इनको देख लेना आप, ये बहुत सारे हैं, आप पीडीएफ में देख लेना इनको। इधर पर्यायवाची ये भी और भी लिखे हुए हैं, तो आप इनको अच्छे से पढ़ के जाना। और इसके बाद देखो आपका एक आएगा मुहावरा, क्या आएगा? मुहावरा। तो यहाँ पर देखो मुहावरे मैं आपको डायरेक्ट ही बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ डायरेक्ट ही पूछा जाएगा। तो आपको क्या, जैसे मान लो कोई मुहावरा है मन मोह लेना, तो उसका आपको अर्थ भी याद होना चाहिए। अगर आपको अर्थ याद है तो वो आपको वाक्य में भी प्रयोग करवाएगा। तो यहाँ पर देखो मन मोह लेना, इसका मतलब क्या होता है? आकर्षित करना। अब इसका मान लो अगर आपको हिंदी अर्थ मालूम हो जाता है तो आप इसका वाक्य में प्रयोग भी आसानी से कर सकते हो। जैसे यहाँ आया ना मन मोह लेना, तो आप अब कुछ भी वाक्य बना सकते हो। जैसे मान लो कोई इतना सुंदर था कि उसने मेरा मन मोह लिया, या हाथ काटना यानी कि बेरोजगार होना। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि भारत में इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी लोगों के हाथ कटे हुए हैं, ठीक है, या सरकार ने हाथ काट दिए हैं। इसके बाद एक कूच करना यानी आगे बढ़ना, प्राणांत होना, मृत्यु होना, फलना फूलना, उन्नति करना, इस तरीके से और भी है यहाँ पर देखो, इधर देखना आप, ये यहाँ से आपका जो है ना ये प्रश्न नंबर छः में इसमें दे रखा है ना मुहावरों के अर्थ लिखिए, इनको आप जरूर पढ़ के जाना। यहाँ से आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। जैसे मान लो अकल का दुश्मन, उसको हम क्या बोलते हैं, मूर्ख। अंगूठा दिखाना यानी कि साफ साफ मना करना, अकल पर पत्थर पड़ना यानी बुद्धि नष्ट होना। तो अगर आप इनको अर्थ मालूम है तो यहाँ पर देखो और भी है, जैसे पेट में चूहे कूदना यानी कि बहुत भूख लगना, यानी कि बहुत सी बार आपने सुना होगा ना, कोई कोई बोलते हैं कि यार मेरे तो पेट में चूहे कूद रहे हैं, तो उसका मतलब क्या होगा, उसको बहुत भूख लग रही है। एक है बाल भी बांका ना होना, बहुत से बोलते हैं ना कि वो आप मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकते हो, यानी कि जरा भी नुकसान न होना। इसके बाद है, इसके बाद है मक्खियाँ मारना, इसका मतलब होता है बेकार भटकना। जैसे अभी आप बच्चे हो, आप पढ़ रहे हो, आपका एग्जाम है, तो बहुत से बच्चे क्या है मक्खियाँ मार रहे होंगे। मक्खियाँ मारने मतलब बेकार इधर उधर घूम रहे होंगे, मेरा वीडियो नहीं देख रहे होंगे वो, फिर उनको बाद में पछताना पड़ेगा। इसके बाद देखो, इसके बाद है लोहे के चने चबाना। अब देखो क्या आप चबा लोगे क्या लोहे के चने, नहीं चबा पाओगे ना, तो इसका मतलब ये होता है कि कठिन काम करना। तो इस तरीके से जैसे सिर पर कफन बांधना या सूरज को दीपक दिखाना, कौन दिखाएगा भाई सूरज को दीपक, यानी कि प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना। तो इस तरीके से आप इनको अच्छे से कर जाना। इधर देखो कुछ मुहावरे उनका अर्थ और वाक्य में प्रयोग दे रखा है। तो जैसे मान लो एक है निगाह ठिठकना, यानी कि देखकर हैरान होना। तो प्रयोग कैसे करेंगे, अपनी खोई हुई पुस्तक अपने मित्र के हाथ में देखकर मेरी निगाह ठिठक गई। इसके बाद देखो अगला है जान हथेली पर लेकर चलना, यानी कि मृत्यु से न डरना। तो हम क्या लिखेंगे वाक्य प्रयोग, वीर हमेशा जान हथेली पर लेकर आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से ये बहुत से हैं। देखो इसके बाद है ना मैंने ये यहाँ पर बहुत सारे हैं, देख लेना आप इनको, pdf डाउनलोड कर लेना, उसमें देख लेना। यहाँ पर देखो ये मुहावरे हैं ये सब के। इसके बाद भी देखो और भी बहुत सारे मुहावरे हैं, अगर आप अच्छे बच्चे हो पढ़ने में और आप बहुत सारा कवर कर सकते हो तो इसके बाद मैंने ये यहाँ पर देखो ये बहुत सारे ये भी दे रखे हैं आपको पढ़ने के लिए, वाक्य प्रयोग दे रखा है इनका, तो आप इनको भी देख लेना अगर आपको समय मिलता है या आप पढ़ सकते हो तो। ये देखो बहुत सारे हैं यहाँ पर, इनको देख लेना आप, लेकिन लेवल आपका कक्षा आठ का ही है, ये देख लेना, ये बहुत सारे हैं, वाक्य प्रयोग भी दे रखे हैं इनके, ये सारे इनके वाक्य प्रयोग ही है। इसके बाद देखो उपसर्ग, यहाँ पर देखो उपसर्ग है। अब देखो उपसर्ग में आपसे ये पूछेगा ना वो कि जैसे मान लो आपसे पूछ लिया कि अनु उपसर्ग से दो नए शब्द बनाओ, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे अर्थ दे रखा है ना, अर्थ से आपको कोई मतलब नहीं है, इसको मत पढ़ना, ठीक है। यहाँ उपसर्ग दे रहा है और उदाहरण दे रखे हैं, इन दो चीज़ को आपको पढ़ना है। जैसे मान लो अनु का, तो यहाँ पर देखो अनु के उदाहरण कौन कौन से हैं, अनुराग, अनुज, अनुकरण और अनुसरण। इस तरीके से आपको दो वो पूछेगा, दो या तीन वो आपको लिखने हैं। जैसे मान लो उसने दे दिया कि अभी उपसर्ग के दो नए शब्द नए शब्द बनाओ, तो क्या जाएगा, अभिलाषा, अभिमुख और अभिमान। इस तरीके से आपको लिखने हैं। तो ये देख लेना, बहुत सारे उदाहरण हैं, इन्हीं में से आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। ये देखो इधर भी बहुत सारे हैं, ये दे रखे ना, जैसे ये रहा ला उपसर्ग से, ये आपका मॉडल पेपर में दे रखा है। ला उपसर्ग से कौन कौन से बन जाएंगे, लापता, लाचार, लाजवाब, लापरवाह, इस तरीके से बहुत से बन जाते हैं। आप आपको दो या तीन ही लिखने वहाँ। ये देखो इधर दे रखे हैं। इसके बाद इसके बाद देखो प्रत्यय क्या है, प्रत्यय। प्रत्यय के भी मैं यहाँ पर आपको उदाहरण बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखो ये प्रत्यय रहे, ये प्रत्यय है, ये मूल शब्द है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अंत और मूल शब्द है भीड़, गढ़, लड़। तो यहाँ पर देखो इसका बिडंत, गडंत, लड़ंत, यानी कि अंत से आप ये शब्द बना सकते हो अगर आपसे पूछा जाता है तो। जैसे मान लो हम बोल दिया कि आई उपसर्ग, आई आई प्रत्यय के दो नए शब्द बनाओ, तो आप क्या लिख दोगे, पढ़ाई, लिखाई। ये मत लिखना, केवल आपको उदाहरण लिखने हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो बहुत सारे हैं, आप देख लेना। ये देखो इस तरीके से, ये रे, ये रे, इस तरीके से आपको देखो यहाँ पर ये है ना लिखा हुआ ना, भाववाचक संज्ञा से बनने वाले तद्धित प्रत्यय, इस तरह की चीज़ों को आपको नहीं पढ़ना है। आपको केवल ये पढ़ते और इनके ये उदाहरण देखने हैं और बाकी कुछ भी नहीं देखना है, बाकी कुछ मत देखना इसमें, केवल पढ़ते और उदाहरण ही देखना। तो इस तरीके से बहुत सारे हैं, आप इसमें या तो आप वीडियो में देख लेना या इसकी pdf में देख लेना। तो यहाँ पर देखें डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए आपके जो, यहाँ पर आपकी जो हिंदी की जो व्याकरण है, जो आपके पेपर के हिसाब से इम्पोर्टेंट है, वो मैंने यहाँ पर लगभग लगभग पूरी आपको सोल्व करवा दी है। अगर इसके बाद भी आपको कोई डाउट है कि सर ये ये चीज़ आ सकती है क्या, या आपको कोई ऐसा वर्ड है, शब्द है जिसका कोई पर्यायवाची नहीं मिल रहा हो, या विलोम शब्द नहीं मिल रहा हो, या उपसर्ग नहीं मिल रहा हो, या प्रत्यय नहीं मिल रहा हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपको वहाँ पर उस क्वेश्चन का या उस शब्द का आपको उत्तर ज़रूर दूंगा। और मैं लगभग लगभग हर छात्र का देखो उत्तर देता ही हूँ जैसे मुझे टाइम मिलता है। तो यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स आप केवल इतना ही पढ़ लेना, इसमें आपको हिंदी के व्याकरण अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ पर ही हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।